दोस्तों चटपड़ी रस्वई में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे अर्भी की सबूझी आज हम अलग तरीके से बनाने वाले हैं आधा किली 19जाफ करें और इस तरीके करेंगे और भी को फ्राइ कर लेते हैं जितने पीसुद एक पार में आ जाएंगे इते डालकर फ्राइप कर लेती हो भी देखें सभी गोल्डन ड्राउन हो गए हैं अब मैं इनको निकाल देती हूं बाकी अरबी भी हम इसी तरीके से पहले प्राइ कर लेंगे सभी अरबी हमारी पुरी फ्राइ हो गई है सभी और अब यह मैंने उसी तेल को कम करके ले लिया है इसमें हम लगाने वले हैं चौंक तो देख लेते हैं हमें क्या चाहिए हम इसमें डालेंगे अजवाइन है यह अजवाइन का चौंक अरबी बेद बहुत ही टेस्टी रगता है और अब इसमें मीडियम साइज के दो टमाटर और तीन मैंने हरी बेट को बारिक कट कर लिया है मीडियम कर दोते हैं प्लें बाती ही बसा लेज़रों के लाती हैं रावती नाज़ए में डाल बिक लेगी हैं हाफ टेबलस्पून खर्ड़ी है पुरा रखी से अखॉर्ड़ी ली वन टेबलस्पून रमैया हुआ हु रावती गुद्पार तरी आयामने तबाती को पुरा रश कर लेती है देखें यहां पर टमाट्रा मारे बिल्कुल गल रहे हैं और अब मैं यह एड कर रहे हूं यह है दही और दही को मैंने कपड़े में बांग कर टांग दिया था तो यह विल्कुल हैं क्यावा दही है यह एड करेंगे यहां दही को मैंने अच्छे से इसमें मिक्स कर दिया है अब हम इसमें डालेंगे फोड़ा सा पानी जैसे वी सब्जी हमें रखनी है थोड़ी सी रूप कुटी बस इसी हिसाब से हमें इसमें पानी डालना है अब इसमें डाल देते हैं अर्भी तो हमारी अर्भी मसाले वाली पंकर देखिए तयार है खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है यह आप भी ट्राइ करिएगा अब हमें इसे पकाने की ज़्यादा ज़रुत नहीं है क्योंकि अलड़ी हमने अर्भी को फ्राई कर लिया था तो देखिए अर्भी अर्भी पहले ही हो गई है देखिए मैं आपको दिखाते हूं यहां पर दबाने से अर्भी हमारी दब जा रही है बिल्कुल लगता है हमें कि यह थोड़ा कच्ची है तो हम थोड़ी देर इसी मसाले में इसको पका सकते हैं थोड़ा से में पानी और एड़ किया है तो लो फ्लेम पर हम इसे थोड़ी देर दो से तीन मिनाट और इसे पकने देते तकी इसके अंदर मसाला भी अच्छे से इसके अंदर पक जाएगा तो ठीक दिया है मैंने इसको देखिए दोस्तों तीन मिनाट बाद मैंने इसको चेक किया था देखिए कितना अच्छा इसके उपर ओयल भी निकल आया सबजी का कलर बिलकुल बहुत ही बढ़िया कलर आया है अच्छा मैं बिलकुल गली भी खाती हूं अर भी तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी एड़ करके और इसको पूरा पांच मिनट तक मैंने इसे पकाया है अब हम इसमें एड़ कर देते हैं धरम मसाला और हमारी सबजी तयार है दोस्तों आप इसको एक बार ऐसे बनाकर देखेगा बिलकुल अलग पेस्ट आपको लगेगा और मेरी रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो बहुत ही छोटा सा काम चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेर जरूर करीगा